लोकसभा चुनाव के लिए जारी सियासी घमासान के बीच शिंदे गुट की शिवसेना के लिए एक बुरी खबर सामने आई है। दरअसल थाने जिले के अंतर्गत आने वाले कल्याण शहर के शिंदे गुट के नेता mahesh gaikwad पर गंभीर आरोप लगे हैं। शिवसेना नेता के खिलाफ नवी Mumbai के एक बिल्डर ने Extortion का मामला दर्ज कराया है। कथित बिल्डर ने आरोप लगाया है कि शिंदे के नेता ने उससे 5 करोड़ रुपए की रंगदारी मांगी है। बिल्डर ने इस मामले में शुक्रवार की शाम हिल लाइन पुलिस स्टेशन में शिकायत दर्ज कराई है, जिसके बाद पुलिस ने mahesh gaikwad के अलावा एक परिवार के 4 लोगों के खिलाफ आईपीसी की विभिन्न धाराओं के तहत मामला दर्ज कर लिया है। इस मामले में जिनके खिलाफ मुकदमा दर्ज हुआ है उनमें mahesh gaikwad के अलावा मलंगवाड़ी के 4 ग्रामीण हैं, जिनकी पहचान यशवंत फुलोरे, रोहिदास फुलोरे, गणेश फुलोरे और शेवंती बाई फुलोरे है। आपको बता दें कि 2 फरवरी को भाजपा विधायक ganpat gaikwad ने हिल लाइन पुलिस थाने के अंदर ही mahesh gaikwad पर गोलियां चला दी थी, जिसके बाद घायल mahesh gaikwad को जुपिटर अस्पताल में भर्ती कराया गया था। करीब 25 दिनों के इलाज के बाद वह वापस लौटे और अपने कामकाज में जुटे हुए हैं। मिली जानकारी के मुताबिक साल 2009 में शिकायतकर्ता बिल्डर ने इकबाल खान इस व्यक्ति के नाम पर मलंगगढ़ में श्याम सुंदर पाटिल नाम के व्यक्ति ने 27 एकड़ जमीन खरीदी थी। साल 2019 में बिल्डर ने अंबरनाथ भूमि अभिलेख विभाग के माध्यम से जमीन की नाप कराई तो उस समय आरोपी फुलोरे परिवार ने इसका विरोध किया था। बिल्डर ने दावा किया कि अगस्त 2003 में शिवसेना नेता mahesh gaikwad और अन्य आरोपियों ने उसकी खरीदी हुई जमीन पर एक बोर्ड लगा दिया और जिस पर लिखा था कि जो भी जमीन पर अतिक्रमण करेगा उसके खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाएगी। बिल्डर ने उसे बोर्ड को हटाने का प्रयास किया, जिसके बाद आरोपियों ने उसे धमकी भी दी। बिल्डर ने अपनी शिकायत में कहा कि वे लोग आधी जमीन या तो फिर 5 करोड़ रुपए मांग रहे थे। बिल्डर ने आरोप लगाया कि उसका मालिकाना हक होने के बावजूद भी mahesh gaikwad और अन्य आरोपी जबरन जमीन पर अपना मालिकाना हक दिखा रहे थे और उसे जमीन पर कब्जे का दावा कर रहे थे। बिल्डर की शिकायत पर आईपीसी की धारा 385, 447, 341, 143, 149, 323, 506 और 504 के तहत मामला दर्ज कर लिया है और अपनी जांच शुरू कर दी है। चुनाव से पहले शिवसेना नेता mahesh gaikwad पर दर्ज हुआ मामला अब उनकी मुश्किलें बढ़ा सकता है।